Hello viewers, ASHISH VYAS आप सबका ASTROLOGER. दोस्तों आज बात करेंगे मोदी जी की कुंडली के बारे में कि मोदी जी का भविष्य आगे कैसा है। गुजरात का इलेक्शन है 2023 में, और भी इलेक्शंस है, और भी आगे की यहाँ पर देखना है, और जो मेन इलेक्शन आने वाला है आगे 2024 के आसपास, तो वो भी देखना है। लेकिन 23 का साल कैसा है उनके लिए, क्या उनके लिए अच्छा है, क्या उनके लिए बुरा है, ये सभी चीज़ें आज जानेंगे, ठीक है। लेकिन सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। एस्ट्रोलॉजी सीखना हो, दिवाली के बाद शुरू कर रहा हूँ बैच, आप मुझे ज्वाइन कर सकते हैं। कुंडली दिखानी हो मुझे मैसेज कर सकते हैं व्हाट्सएप पे triple nine eight four nine seven eight double zero पे, या तो फिर पोर्टफोलियो बनाना हो स्टॉक का, म्यूचुअल फंड का, आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, बात करेंगे मोदी जी की कुंडली के बारे में। चलिए यहाँ पर सबसे पहले मोदी जी की कुंडली रख देते हैं। मोदी जी की कुंडली वृश्चिक लग्न की कुंडली, लग्न स्थान पे मंगल चंद्र का लक्ष्मी योग, कुंडली काफ़ी पावरफुल। लेकिन अब जो सिचुएशन क्रिएट होने वाली है, 23 अक्टूबर से शनि कुंभ राशि की तरफ जाएंगे, 24 नवंबर 2022 से गुरु महाराज मीन राशि में सीधा चलेंगे, और जो आगे नेक्स्ट ईयर यहाँ पर मेष राशि में कन्वर्ट होंगे, मतलब ट्रांजिट होंगे। तो आगे की सिचुएशन क्या रहने वाली है? शनि महाराज चौथे स्थान पे जा रहे हैं, चौथा स्थान माता का स्थान है, मदर की हेल्थ और उनसे आयुष्य से जुड़े हुए प्रॉब्लम्स आ सकते हैं। भगवान उनको लंबा आयुष्य दे, लेकिन यहाँ मदर, क्योंकि ये मोदी जी की कुंडली है, इससे इनके मदर का आयुष्य नहीं देख सकते, लेकिन फिर भी मदर से रिलेटेड बड़ा प्रॉब्लम आ सकता है, उसमें उनका आयुष्य, उनकी हेल्थ हो सकती है। तो 2023 का साल, इवन आप बोल सकते हैं कि ये 23 अक्टूबर के बाद से जब शनि सीधा चलना शुरू करेंगे कुंभ राशि की तरफ, तो मकर राशि से कुंभ राशि की तरफ, तो यहाँ मोदी जी के मदर की हेल्थ रिगार्डिंग चीज़ें ध्यान रखनी है। ये चौथा स्थान पब्लिक का भी है, जनता का भी। अब जनता के स्थान पे शनि महाराज आएंगे तो जनता से विरोध हो सकता है, जनता की पसंदगी कम हो सकती है, उनके लिए इम्पोर्टेंस कम हो सकती है, ये भी हो सकता है। हालांकि इस वक्त ऐसी कोई सिचुएशन नहीं हो सकती, क्योंकि गुरु जो है वो रेट्रोगेट है मीन राशि में, और मीन राशि का गुरु नौवीं दृष्टि से लक्ष्मी योग को देख रहा है मंगल चंद्र, जो कि नेगेटिविटी को पूरी कंट्रोल कर रहा है। लेकिन ये गुरु जब आगे चला जाएगा नेक्स्ट ईयर तो क्या होगा, तो नेगेटिविटी बढ़ सकती है। जनता के स्थान पर बैठा हुआ शनि इफेक्ट करेगा, खासकर नेक्स्ट ईयर जब फरवरी मार्च अप्रैल में शनि सूर्य साथ में होंगे, खासकर यहाँ पर शनि की दृष्टि राहु के ऊपर होगी, गुरु के ऊपर होगी, और साथ में फिर सूर्य होगा जो मार्च अप्रैल के आसपास आएगा। तो नेक्स्ट ईयर में काफ़ी ज़्यादा नेगेटिविटी बनी हुई है, जिसमें जनता हो गई, जिसमें उनके मदर और उनकी हेल्थ और आयुष्य के रिगार्डिंग चीज़ें हो गई। उस टाइम पे उनकी खुद की हेल्थ के रिगार्डिंग भी नेगेटिव इफेक्ट आएगा। मोदी जी की खुद के हेल्थ से रिलेटेड इश्यूज उनको देखने पड़ेंगे। उनके जो शत्रु है, रोग, ऋण और शत्रु के स्थान को शनि देखेगा, तो हेल्थ रिगार्डिंग चीज़ें संभालनी है। ऋण, मोदी जी पे कोई ऋण नहीं है, लेकिन शत्रु बहुत सारे हैं, तो शत्रुओं से उनको संभालना पड़ेगा। शनि महाराज सत्ता के स्थान को देखेंगे नेक्स्ट ईयर, तो जो भी सत्ता पाने के लिए नेक्स्ट ईयर जो भी चुनाव होंगे, या तो फिर कोई ऐसे राज्य में ट्राई कर रहे होंगे जहां जैसे कि टेक ओवर किया मुंबई के, महाराष्ट्र के अंदर टेक ओवर किया, कई सारी जगह पर इसी तरह टेक ओवर वो करते आ रहे हैं, तो वो टेक ओवर जो करने वाली सिचुएशन है वो नहीं हो पाएगी। नेक्स्ट ईयर उनका जो भी पॉलिटिकल पॉलिटिक्स में जो भी वो जीतते आ रहे हैं या जो भी अपना एग्जीक्यूशन करना वो करते आ रहे हैं किसी भी राज्य में, वो करने में दिक्कत आएगी। जनता की तरफ से विरोध सहना करना सहना पड़ सकता है, नेम फेम खराब हो सकता है, मान सम्मान को हानि हो सकती है। सत्ता को जीतने के लिए जो इजीली वो कोई भी राज्य में जीत जाते थे वो इतना इजीली नहीं जीत पाएंगे या हार भी सकते हैं। ऐसे ही योग कुछ सालों पहले हुए थे 2017-18 के आसपास, जहाँ पांच राज्य का चुनाव था। If I am not wrong, Madhya Pradesh, Punjab है, राजस्थान है, उत्तराखंड के साइड के चुनाव थे। उसमें वो सभी में से तीन में आ, मेरे ख्याल से कांग्रेस आई थी, राजस्थान हो गया, मध्य प्रदेश हो गया और पंजाब में कांग्रेस बनी थी और बाकी के राज्यों में दूसरे पक्ष बने थे। भाजपा हार गई थी, भाजपा एक भी जगह पर कुछ नहीं बना पाई थी। तो ये चांसेस बन सकते हैं कि कुछ ना कुछ गड़बड़ 2023 में होगी। हालांकि इतने ज़्यादा चुनाव ना हो तो भी जहां पर वो ट्राई कर रहे हैं अच्छा करने की, वहां प्रॉब्लम हो सकती है। जनता की तरफ से विरोध या कोई ना कोई ऐसी सिचुएशन आ सकती है जिससे मोदी जी का जो नेम फेम है उसमें कमी आ सकती है, प्रॉब्लम आ सकता है। तो ये सारी चीज़ें नेक्स्ट ईयर होगी। इस साल गुजरात के चुनाव में क्या होगा ये मैं अलग वीडियो बना के बताऊंगा, लेकिन मोस्ट प्रोबेबली नेक्स्ट ईयर उनकी खुद की हेल्थ, मदर की हेल्थ, जो सत्ता पे वो अधीन है, मतलब जो बैठे हैं विराजमान है, उस सत्ता को चलाने में चैलेंजेस आ सकते हैं, पब्लिक से सपोर्ट मिलने में दिक्कत आ सकती है और भी बहुत सारे नेगेटिव इफेक्ट आ सकते हैं, मेंटल स्ट्रेस क्रिएट हो सकता है। कुंभ राशि का शनि दसवें दृष्टि से लग्न स्थान को देखेगा, मंगल चंद्र लक्ष्मी योग जो हमेशा उनका बोलते देवीय सहाय उनको मिलती है, उसमें कमी आ सकती है, प्रॉब्लम आ सकता है। तो तेईस के साल के शुरू के छः सात महीने ज़्यादा चैलेंजेस वाले हैं और उसमें नेगेटिविटी दिख सकती है। जो इनको शायद सपोर्ट ना करे तो उनको सपोर्ट ना करना मतलब बीजेपी को सपोर्ट ना करना, तो उनके लिए 2023 का साल स्पेशली नेगेटिव साइड है। आगे चलते चलते सिचुएशन क्लियर हो, लेकिन शुरू का जो समय है बहुत भारी है, नेगेटिव है। वर्ल्ड इकोनॉमी के अंदर कुछ प्रॉब्लम हो उसकी वजह से उनके ऊपर भी बर्डन आ सकता है। कोरोना के काल में गवर्नमेंट के ऊपर काफ़ी प्रेशर आ गया था, वैसे ही कोई सिचुएशन क्रिएट हो सकती है जिसमें उनके ऊपर प्रेशर आ जाए, परफॉर्मेंस करने में दिक्कत आ जाए, कुछ ना कुछ गड़बड़ होगी जिसकी वजह से मोदी जी को प्रॉब्लम फेस करनी पड़ सकती है। तो नेक्स्ट ईयर शुरुआती छः सात महीने प्रॉब्लमेटिक है, उसके बाद सिचुएशन धीरे धीरे, नॉट इमीडिएटली, धीरे धीरे इंप्रूव होगी, बट ऑल ओवर टाइम इतना अच्छा नहीं है। हाँ, बाकी का जो गुजरात चुनाव में क्या होगा और कुछ और चीज़ें हैं वो मैं बाद में बताऊंगा, बट ओवरऑल तेईस का साल इतना स्मूथ, इतना फ्रूटफुल नहीं है और आप सब भी देखेंगे कि क्या हो रहा है, क्या होगा, दिक्कतें आएगी, प्रॉब्लम आएगा और कुछ ना कुछ गड़बड़ आएगी। अब ये क्या है ये एग्जैक्ट नहीं कह सकता। जैसे मैंने 2018 के लास्ट में दिसंबर में एक प्रेडिक्शन किया था कि 2019 के सितंबर के बाद इंडिया में कोई नई बीमारी आएगी, इतना मैं कर पाया था, लेकिन वो उसका नाम कोरोना होगा, वो इतना प्रॉब्लम करेगी ये पता नहीं था। तो मैं यहाँ इतना ही कह सकता हूँ कि मोदी जी के रिगार्डिंग कोई प्रॉब्लम, कोई नेगेटिविटी आने वाली है।
मोदी जी मैनेज कर लेंगे, इसमें कोई डाउट नहीं, लेकिन एटलीस्ट इनिशियली प्रॉब्लम आएगा और वो सब आप देखेंगे। ठीक है दोस्तों, बाकी आगे जो भी होगा मैं अपडेट दूंगा। आपको कुछ और सब्जेक्ट के ऊपर वीडियो चाहिए मुझे बताइए, ताकि मैं वीडियो बनाऊं, क्योंकि मुझे सब्जेक्ट जितने मिल रहे हैं मैं वीडियो बना रहा हूँ। एक टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का मैंने वीडियो बनाया, दूसरा आज ये बना रहा हूँ, तीसरा मैं गुजरात इलेक्शन पे जैसे डेट डिक्लेयर होते हैं मैं वीडियो बना दूंगा। और भी कुछ सब्जेक्ट पे आपको वीडियो चाहिए, प्रेडिक्शन चाहिए जिसमें कुंडली अवेलेबल हो तो मैं प्रेडिक्शन कर पाऊँगा, तो मुझे बताइए आपको किस सब्जेक्ट पे प्रेडिक्शन चाहिए, मैं आपको प्रेडिक्शन दूंगा। ठीक है दोस्तों, लेकिन खास चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए। Thank you, thank you very much.